Hi friends, welcome back to my channel Pushpalata kitchen. Pushpalata kitchen को सब्सक्राइब कीजिए, बेल बटन को ज़रूर दबाइए ताकि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले जब भी मैं कोई न्यू रेसिपी डालूँ। चलिए तो आज की रेसिपी स्टार्ट करती हूँ मैं।
आज मैं बनाने जा रही हूँ dahi bhalla. और dahi bhalla ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं और इसे कभी भी बना सकते हैं, फेस्टिवल पे भी बना सकते हैं। तो अभी रक्षाबंधन आने वाला है तो आप सभी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा क्योंकि बहुत ही टेस्टी बनता है और बहुत पसंद आएगा आपको। फेस्टिवल हो और दही बड़े या दही भल्ले नहीं बने, ऐसा हो नहीं सकता है। तो चलिए मैं बताती हूँ कैसे बनाया है मैंने और क्या क्या चीज़ें चाहिए इसके लिए हमें। dahi bhalla बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है उड़द दाल। ये बिना छिलके वाली उड़द दाल है और इसको मैंने भिगो दिया है। इसको कम से कम तीन से चार घंटे अच्छे से धो के वॉश करके फिर हमें इसको भिगो देना है। उसके बाद फिर हम इसका पानी निकाल लेंगे और उसके बाद हम इसको पीस लेंगे और जार में डाल के। और हमें बहुत अधिक इसमें पानी नहीं जाना चाहिए और एक पेस्ट बना लेंगे हम। और बिल्कुल स्मूथ पेस्ट होना चाहिए और इसमें बिल्कुल दरदरा सा नहीं होना चाहिए। तो इस तरह का पेस्ट और जैसी है होना चाहिए। और इसके बाद हम इसे बहुत अच्छे तरीके से फेंटेंगे। ये देख सकते हैं आप, इतना ज़्यादा हमें इसे फेंटना है कि जैसे हमने इसे उठाया है तो इसे गिरना नहीं चाहिए। दूसरा टेस्ट करने का तरीका ये है कि आप एक गिलास लीजिए, उसके अंदर पानी डालिए और ऊपर इस पानी में डाल दीजिए। अगर ये ऊपर तैरता है मीन्स कि आपका परफेक्ट बैटर बन चुका है। तो यहाँ पे मैंने ऐड किया है किशमिश, आप चाहें तो ऐड करें, नहीं चाहें तो नहीं भी ऐड करें, मुझे अच्छा लगता है। और उसके बाद हम यहाँ पे जो दही भल्ले हैं उसको हम बना लेंगे। तो इसको फ्राई कर लेंगे हम। तो इसी तरह से सारे दही भल्ले को हम डाल देंगे। आप चाहें तो इसमें बीच में होल करके भी डाल सकते हैं, मैंने सीधा डाला है। और उसके बाद हम इसको फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए कुछ मैंने होल करके बनाए हैं और कुछ बिना होल किए बनाए हैं, दोनों तरीके से मैंने बनाए हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हम इसके बाद डीप फ्राई करेंगे। डीप फ्राई हमको लो टू मीडियम फ्लेम पे करना है। और ये देखिए थोड़ा मैंने इसके बीच में होल किया है, कुछ में नहीं किया है। इस तरह से मैंने इसको बनाए हैं। तो इसे आप दही भल्ले की जैसे भी खा सकते हैं, दही बड़े की जैसे भी खा सकते हैं। थोड़ा सा इसका सर्व करने का तरीका थोड़ा चेंज होता है, बाकी बाकी सब सेम होता है। अब हम ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद हम क्या करेंगे, थोड़ा गुनगुना पानी लेंगे और उसके अंदर बड़ों को डाल देंगे थोड़ी देर के लिए नमक डाल के। अब इधर हम दही भिगोने के लिए एक दही लिया था, उसको मैंने ग्राइंड कर लिया है और थोड़ा शुगर मैंने डाल दिया था। अब जो दही भले पानी में भिगोए थे उनको निकाल लिया है और पानी हाथ से दबा के उसको पानी निकाल दिया। अब हम इसको दही के अंदर भिगो देंगे।
उसके बाद यहाँ पे मैंने ये जो सौंठ होती है वो बनाई है, इसकी रेसिपी मेरे चैनल पे है, वो मैं लिंक दे दूँगी। यहाँ पे हरे धनिया की चटनी भी मैंने बनाई थी और उसका लिंक भी मैं आपको दे दूँगी, इसका लिंक भी मेरे चैनल पे है, तो वो भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। उसके बाद हमें इसमें क्या क्या मसाले ऊपर से डालेंगे वो सब मैंने लिया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, मैंने जीरा पाउडर और ब्लैक साल्ट, वाइट साल्ट सब ले लिया है। हम एक प्लेट में दही भल्लों को निकाल लेंगे। तो यहाँ पे एक प्लेट लिया है, उसमें मैंने दही भल्लों को निकाल लिया है एक एक करके, और इसको हम निकाल लेंगे। उसके बाद हम इस पे ऐड करेंगे जो मैंने चटनी बनाई है, सौंठ बनाई है। तो यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे मैंने डाला है, चटनी डाल दिया है, सौंठ डाल दिया है। ऊपर से ऊपर से हम सारे मसाले भी यहाँ पे ऐड कर देंगे और ऊपर से और भी बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर डाली जाती है, तब भी मज़ा आता है खाने में और टेस्ट बहुत अच्छा आता है इस दही भल्लों का। अगर आप इस तरह बनाएंगे तो आपको बहुत पसंद आएगा ये दही भल्ले। सर्व करते समय हमें इन इन इस चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। ये मैंने रखा है, थोड़ा सौंठ रखा है, थोड़ा मैंने दही रखा है, दही बड़े भी थोड़े रखे हैं, धनिया की चटनी और थोड़े मैंने नमकीन भी रखा है। तो आप ऊपर से डाल के इसको सर्व कर सकते हैं। कोई भी आ, कोई भी गेस्ट आए या आप खुद खा रहे हैं तो आप इस तरह से आ, इसको ऊपर से डाल के अगर आप खाते हैं तो आपको बहुत अच्छा लगेगा, बहुत टेस्टी लगेगा। तो इस फेस्टिवल आप इस रक्षाबंधन इस दही भल्लों को बना के खाइए और बताइएगा कमेंट बॉक्स में आपको कैसा लगा। अगर पसंद आता है तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। मिलती हूँ फिर एक नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye friends, good day, take care, bye bye, take care. और हाँ फ्रेंड्स, लाइक ज़रूर किया कीजिए, लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है और अच्छी अच्छी वीडियो आपके साथ शेयर करने के लिए। तो।